Hi my beautiful peoples, आप सब लोग कैसे हैं? मुझे आशा है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, एकदम अच्छे होंगे और पॉजिटिव होंगे। तो गाइज आज जो मैं आप लोगों के लिए रीडिंग लेके आई हूँ वो थोड़ी सी डिफरेंट है। वो है कि आप जिस पर्सन के बारे में अभी करंटली लव फील कर रहे हैं, क्या apki shadi उनसे होगी? तो चलिए जानते हैं। हमेशा की तरह यहाँ पर कुछ कलर्स रख रखे हैं मैंने ताकि आप लोगों को जो है पाइल चूज करने में दिक्कत ना हो। This is yellow colour, pile number one. Pile number two, this is white colour. Pile number three, this is brown colour. So chocolatey brown, right? तो ना आप इनमें से एक choose krlijiye और अपनी रीडिंग पे पहुंच जाइए। चलिए देखते हैं क्या होता है। हाय pile नंबर वन, जिन लोगों ने भी ये येलो कलर चूज किया है या फिर pile नंबर वन चूज किया है, आइए देखते हैं आपकी रीडिंग। Kya apki shadi आपके अभी current partner se hogi या नहीं? ठीक है, तो शुरू करते हैं। ये कार्टोमेंसीज कार्ड से देख लेते हैं हम एक बार। Okay okay, these two are angel messages, तो हम इनको बाद में देखेंगे। Okay, let's see. Love yourself first. Religious factors, yes. Two of Wands, Five of Pentacles, okay, very heavy energy, and Two of Swords. Two of Swords came up reverse, so मैं इसको रिवर्स ही लूंगी, ठीक है, क्योंकि हम लोग आज थोड़ी सीरियस एंड इम्पोर्टेंट रीडिंग कर रहे हैं। सो गाइस, I hope सारे कार्ड्स आप लोगों को दिख रहे होंगे गाइस, है ना? तो हम लोग शुरू करते हैं आज की रीडिंग। तो मुझे ऐसा लग रहा है, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये पाइल किनकी है। आ, पहले मैं आप लोगों को ज़ोडिएक साइंस बता दूं तो मे बी हो सकता है कि ये एक फायर और विर्गो का कपल हो, या फिर आप विर्गो और एयर कपल भी हो सकते हैं। Means Aries, Leo, Sagittarius, Virgo, Capricorn, Taurus and Gemini, Libra, Aquarius. Okay, तो ये साइंस आप लोगों के चार्ट में मौजूद हो सकते हैं। अदरवाइज वैसे सारे ही साइंस मौजूद होते हैं, बट स्पेसिफिकली मैंने आपको बताया, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज़ मुझे यहाँ पर लग रही है कि मे बी आप लोगों की लाइफ में ना प्रॉब्लम चल रही है घर वालों की तरफ से, ठीक है। रिलीजियस फैक्टर यहाँ पर कार्ड आया है और जो कि हमें बताता है कि प्रॉब्लम जो है फाइनेंशियल तो मैं कहूँगी कि बहुत कम है, ठीक है। वो ऐसी प्रॉब्लम है जिसको आप ठीक कर सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के घर में किसी की जो है दिक्कत आ रही है, घर वाले जो है मान नहीं रहे हैं। मुझे यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि मे भी हो सकता है कि उनके घर वाले नहीं मान रहे हैं, उनके घर में मुझे ज़्यादातर ये लग रहा है कि आपके पार्टनर के घर में कोई है ऐसा जो कि नहीं मान रहा है। उनको ऐसा लगता है उनके जो है घर वाले में भी मॉम हो सकती है, डैड हो सकते हैं, ठीक है, बड़ी बहन हो सकती है, बड़ा भाई होता है, हो सकता है। उनको ऐसा लग रहा है कि ये जो रिश्ता है या ये जो लड़की या लड़का है ये ठीक नहीं है, ठीक है, यानी कि वो आपको सही नहीं मानते हैं। अब वो सही आपको देखिए यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है मे बी कास्ट इशू है यहाँ पर, हो सकता है कि उनकी माँ नहीं मान रही हो, कास्ट इशू है यहाँ पर, और आपका जो पर्सन है ना वो बहुत ज़्यादा परेशान है, ठीक है। With this five of pentacles and two of wands and two of swords, मैं यहाँ पर ना एक चीज़ तो अच्छे से पता लगा पा रही हूँ कि आपके पर्सन की ना बहुत ज़्यादा हैवी एनर्जी है। उनको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही कि वो करें तो करें क्या, ठीक है। वो एक ऐसे मतलब जाल के अंदर फंस चुके हैं जिन जिससे उनको ना बाहर आने को रास्ता नहीं मिल पा रहा है। अच्छा <clears throat> सॉरी गाइस, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मे बी हो सकता है कि आपका पर्सन ना जगल कर रहा है between you both, maybe आप या उनकी फैमिली में से जो भी कोई पर्सन है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा फैमिली ओरिएंटेड है, ठीक है। उनको ना सबसे पहले उनकी फैमिली उनके लिए होती है, और जब अब बात फैमिली पे आई है और आपसे भी बहुत प्यार करते हैं, मुझे यहाँ क्लियरली फील हो रहा है कि नहीं वो आपसे बहुत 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 प्यार करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दिक्कत इसी चीज़ की आ रही है कि उनके घर वाले मान नहीं रहे हैं और उनका दिल भी नहीं मान रहा है, और आप तो कह रहे हैं ही। तो बस अब यहाँ पे ना यही वाला जो इशू चला हुआ है, अच्छा खासा वाला ड्रामा क्रिएट हो चुका है, मुझे ऐसा लग रहा है। मुझे यहाँ पे ऐसा भी लग रहा है कि ये on and off, on and off वाली एनर्जी है, कभी आते हैं कभी चले जाते हैं, फिर आते हैं फिर जाते हैं, ऐसा आप लोगों के साथ कई बार हो गया होगा। तो जब भी कमिटमेंट देने की बात आती है ना तो ये पीछे सरक जाते हैं, क्यों? क्योंकि उनके घर वाले नहीं मान रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपके पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, और अगर हम बात करें कि आपके पर्सन से आपकी शादी होगी या नहीं होगी, तो मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, मेरी तरफ से पक्का होगी, ठीक है, पक्के से पक्का होगी। लेकिन शादी होने से पहले ना आपको क्या करना है, आपको पॉजिटिव रहना है और अपने आप से प्यार करना है, क्योंकि यहाँ पे कार्ड ही आया है लव योरसेल्फ फर्स्ट, ठीक है, your self respect makes more romantically attractive. तो ये बात सच है। देखिए कई बार क्या होता है ना कि हम सोचते हैं कि ओ गॉड हम उससे बात नहीं करेंगे तो वो मूव ऑन कर जाएगा, ये वो। अगर गाइस मूव ऑन करता ही है, ठीक है, छोड़कर चला ही जाता है, that means he is not he is not worth waiting for, okay. वो सही नहीं है, आप लोग जिसका इंतज़ार कर रहे हैं वो सही नहीं है अगर वो ऐसे ही चला जाता है तो। लेकिन आप लोगों से दूर होने के बाद भी अगर वो आप ही को ही चाहता है, आप ही के बारे में स्टेप लेने के लिए सोचता है, आप ही को दिन भर सोच रहा है, चौबीसों घंटे अपने दिमाग में चला रहा है thoughts, that means he really loves you and he is worth waiting for, है ना। तो एक दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को एडवाइस और देना चाहूँगी कि जब हम चेज़ करना बंद कर देते हैं ना किसी इंसान को कि ओ गॉड ये चला जाएगा, वो जा रहा है, मैं उसको पकड़ूं, उसको समझाऊं, ये समझाने का और पकड़ने का सिलसिला जब हम रोक देते हैं ना तो सामने वाले इंसान को ना अजीब लगता है और वो खुद आता है। तो मैं यहाँ पर बता दूँ कि आपके पर्सन ना डिसीजन लेंगे, ठीक है। वो इस वक्त ना बहुत सोच विचार में, टू ऑफ वॉन्ड्स एनर्जी यहाँ पर बहुत सारा, बहुत ज़्यादा सोच विचार में चल रहे हैं वो। और फाइव ऑफ पेनिकल से मुझे ये लग रहा है कि अभी वो ना अपने करियर पे बहुत ज़्यादा फोकस्ड है और with this two of swords energy मुझे ऐसा लगता है कि वो अभी भी जगल कर रहे हैं, वो किसी तरीके की कोई डिसीजन पे नहीं पहुंचे हैं, ना तो वो अपनी फैमिली को छोड़ सकते हैं ना आपको छोड़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर उनको कभी-कभी तो ऐसी फीलिंग भी आती होगी कि मैं किसी को छोड़ नहीं सकता, चलो ज़िंदगी छोड़ देता हूँ, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है, वो आपको छोड़कर कभी नहीं जाएंगे, चाहे जो दिक्कत हो जाए, चाहे जो दिक्कत हो जाए, ये जो है ना ये आपको ही मिलेगा, ठीक है, ये आपको ही मिलेगा गाइज, मैं फिर कह रही हूँ। एंजल मैसेजेस भी देख लेते हैं, लेकिन कुछ लोगों का मेरे को, मैं एंजल मैसेज देखने से पहले मुझे कुछ मैसेज आए तो मैं बता देना चाहती हूँ। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लगता है कि वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव रह रहे हैं, ठीक है। तो गाइज आप लोगों को पता ही है नेगेटिव रहने से क्या मिलता है आपको, ठीक है। तो वो मुझे बताने की इतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप सब लोग बहुत ज़्यादा समझदार हैं अपने आप में, लेकिन इस तरीके के एनर्जी में रहेंगे तो बताइए आप कैसे चलेगा। एंजल मैसेजेस में पहला कार्ड आया हमारे पास रिकवरी, और अभी मैं दूसरा वाला और देख लेती हूँ। दूसरा आया है हमारे पास येस। देखा, मैंने बोला ना आपको, ऐसे ही कुछ भी नहीं बोलती हूँ मैं, मुझे जो फील आता है ना मैं वही बोलती हूँ और कार्ड्स भी वही बोलते हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ गाइस, आप ना शांत रहिए, इंतज़ार कीजिए, अपने आप से प्यार कीजिए, पॉजिटिव रहिए। ये चार चीज़ें अगर आपने कर ली ना तो ये बंदा खुद आएगा। मैं फिर बता रही हूँ, इस, इस एनर्जी से निकल कर खुद आएगा आपके पास में, अपने आप को रिकवर करके, ठीक है, और आपको यस बोलेगा कि चलो बस बहुत हो गया, ठीक है। आ, किसी ना किसी तरीके का जो है सॉल्यूशन निकाल के ज़रूर आएगा। तो अभी ये रीडिंग इस तरीके की हुई है तो मेरा मन कर रहा है कि मैं आप लोगों के लिए कुछ उनकी एनर्जीज भी निक पिक करूं। तो मैं यहाँ पर, ठीक है, चार निकाल रही थी मैं, पांच निकल गए, तो it's okay. अब देखेंगे हम लोग, देख ही लेते हैं क्या है। गिल्टी, सी मुझे पता है ना, मैंने अभी तो बताया आपको, वो गिल्ट में है, बहुत ज़्यादा गिल्ट में है, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि उन्होंने आपके साथ ना बहुत गलत किया, ठीक है। कार्मिक, यस, वो किसी कार्मिक सिचुएशन में फंसे हुए हैं, कार्मिक्स उनकी फैमिली हो सकती है, ठीक है, जिनके बीच में वो फंसे हुए हैं। और देखिए कार्मिक से निकल के बाहर आना और अपने सच्चे प्यार को पाना ना थोड़ा सा टफ होता है, बट ऐसा होगा। कडल्स में भी हो सकता है आप लोग पहले मिल चुके हैं और वो जो कडलिंग मोमेंट्स रहे हैं आप दोनों के बीच में, उनको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं।
नेक्स्ट कार्ड आया I love you thousands. Yes, he really loves you man, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं वो आपसे, ठीक है। And this is last card, very very soon. Yes, see, और क्या चाहिए गाइज आपको? बस आपसे कहा जा रहा है कि आप अपने आप से प्यार कीजिए, ये सारे रिलीजियस फैक्टर वगैरह ना ये सब खत्म हो जाएंगे आपकी लाइफ से, ठीक है। पॉजिटिव रहिए, खुश रहिए, हमेशा अपने आप को पहले प्रायोरिटी दीजिए, ठीक है। ये रिलेशंस आते ही हमको ये सब सिखाने के लिए। तो होप सो आप लोगों को ये रीडिंग पसंद आई होगी and it's a big yes, आपके current partner से आपकी शादी जरूर होगी, ठीक है। अपने आप से ढेर सारा प्यार कीजिए और पॉजिटिव रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Hi my beautiful pile number two, जिन लोगों ने भी ये वाइट कलर चूज किया था उन लोगों के लिए आज की रीडिंग। और आज का टॉपिक आप लोगों को पता ही है क्या है कि आपके current partner से क्या आपकी शादी होगी। तो गाइज जिन लोगों ने भी ना ये, अ, वाइट कलर चूज किया है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग ना बहुत ज़्यादा पीस में रहना पसंद करते हैं, ठीक है। आप लोगों को ना शांति वाली चीज़ें ना बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं। तो चलिए देख लेते हैं, पहले कार्टोमेंसी से देखूंगी मैं आपके लिए क्या आता है। Nice women and pretty good, okay. Romance angel से देख लेते हैं हम लोग क्या है हमारे पास। True love, okay okay, true love. देखिए आपका तो कार्ड ही ट्रू लव आ गया है और ट्रू लव को तो मिलना ही होता है of course. And unrequited love, oh my, see दोनों ही चीजें आ गई यहाँ पर, बट मुझे ट्रू लव वाली फीलिंग्स ज्यादा लग रही हैं। Let's check magician, hope so आपको कार्ड्स दिख रहे हैं। Three of swords and king of cups. Okay okay guys, okay. और यहाँ पे एंजल मैसेजेस है वो हम बाद में देखेंगे। तो पहले मैं बता दूं कि ये पाइल किसका है। अगर रेजोनेट होता है गाइज तो प्लीज़ आप इस वीडियो को आगे कंटिन्यू कीजिएगा, अगर नहीं होता है तो कोई और पाइल choose krlijye, कोई और कलर चूज krlijye. अगर वो भी ना हो तो आपको तो पता ही है आपको क्या करना है। आप मेरे और चैनल्स के वीडियोस देख सकते हैं क्योंकि वो सारे टाइमलेस होते हैं। मैं टाइमलेस डालना भूल जाती हूँ बट it doesn't mean कि वो टाइमलेस नहीं है, वो टाइमलेस है, आप कोई सा भी देख सकते हैं। चलिए तो हम लोग पता लगाते हैं कि आपकी शादी आपके current partner से होगी या नहीं होगी, ठीक है गाइज। यहाँ पर ना, अ, आया नहीं है wedding card but, अ, रोमांस एंजल में से, बट मुझे पता नहीं क्यों वेडिंग वाली वाइब्स आ रही हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दूं पहले ये पाइल किसका है। अ, या तो आप लोग हो सकते हैं एरीज, लियो, सैजिटेरियस, या फिर आप लोग हो सकते हैं, उम, Gemini, Libra, Aquarius and, uh, Cancer, Scorpio, Pisces. Okay, okay, so let me tell you one thing that it is your true love. Okay, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि जब आप अपने पार्टनर के साथ होते होंगे तो आपको ऐसा लगता होगा कि ये तो मेरा ट्रू लव है, ठीक है, this is a romance of a lifetime, ये मेरा ट्रू लव है, ये मुझे कभी छोड़ के नहीं जाएगा, कभी कभी किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जैसे ही वो आपसे दूर होते हैं आप नेगेटिव सोचना शुरू कर देते हैं और सोचते हैं कि नहीं, मेरा पार्टनर तो मुझसे प्यार ही नहीं करता, there is not enough attraction और chemistry to keep this relationship going, ठीक है। अब तो आप लोगों को ना ऐसा महसूस होने लग जाता है कि नहीं, ये मुझसे प्यार नहीं करता, इसको मुझसे किसी तरीके का कोई आ, वो ही नहीं है, इसको परवाह नहीं है, ये तो आ, मुझसे, इसको प्यार थोड़ी है मुझसे। आप लोग पता नहीं क्या क्या नेगेटिव सोच लेते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, with this queen of spade and queen of clubs, मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, आपके पास एक फुलफिल्ड पर्सन है, ठीक है। फुलफिल्ड पर्सन इन सेंस एक मैजिशियन है, ठीक है। यहाँ पे मैजिशियन कार्ड भी आया है। आपके पास एक फुलफिल्ड पर्सन है जिसके पास सब कुछ है, ठीक है। देखिए, इसके पास इन्फिनिटी का साइन है, इसके पास वॉन्ड्स है, इसके पास स्वोर्ड्स है, इसके पास कप्स है, पेनिकल्स है। He has everything, okay, he has everything. और मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि ये खुद में किंग ऑफ कप्स है, ठीक है। किंग ऑफ कप्स मतलब इसके पास सब कुछ है, इसके पास ना फीलिंग्स का भंडार है आपके लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मुझे क्या लग रहा है ना, your love life is influenced by others, ठीक है। हो सकता है मे बी आपके पर्सन जो हैं बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं लोग, जैसा उनको घुमाना चाहें, जैसा उनको कुछ भी कहना चाहें वो वैसे हो जाते हैं, कान के कच्चे। I am really very sorry to say but this is true. तो मुझे ऐसा वाइब्स आ रही हैं कि मे बी हो सकता है कि आपका पार्टनर जो है आपसे प्यार तो बहुत करता है लेकिन दिखाता बहुत कम है, ठीक है। हालांकि यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा फीलिंग है यहाँ पर रोमांस वाली, बहुत ज़्यादा प्यार वाली, लेकिन फिर भी यहाँ पर ना ऐसा लग रहा है जैसे कि कहना तो बहुत कुछ चाहता है लेकिन कभी कहता नहीं है, ठीक है। अब उनकी क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं वो तो आप अच्छे से बेटर जानते हैं, बट मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है मे बी हो सकता है there is a money issue, और जब भी आप उनसे एक सॉलिड कमिटमेंट मांगने की कोशिश करते हैं तो वो जो है आपको मना कर देते हैं, ठीक है, या फिर इग्नोर कर देते हैं। तो वो इग्नोर क्यों करते हैं उसका रीज़न भी आपको अच्छे से पता है। मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा जो ये अभी जो व्यूवर्स हैं इस सेकंड pile नंबर टू को जिसने चूज़ किया है वो बहुत ज़्यादा स्मार्ट हैं, ठीक है। वो बहुत ज़्यादा ना आ, समझदार किस्म के लोग हैं, मतलब शांति पसंद समझदार लोग। मैंने पहले ही उठाते ही बोला था और कार्ड्स भी इस तरीके के आ गए।
तो मैं आप लोगों को बताऊं कि आपकी शादी होगी या नहीं होगी, तो यस ज़रूर होगी, लेकिन इसको ना आपको मैनिफेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। आपके हाथ पे हाथ रख के बैठने से कुछ नहीं होगा, आपको ना इसके लिए मैनिफेस्ट करना पड़ेगा। कैसे मैनिफेस्ट करते हैं, क्या करते हैं, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे बताइएगा, मैं उसके लिए सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। एक बहुत ही बेहतरीन टेक्निक है मेरे पास जिससे मैंने खुद अपना प्यार पाया है, ठीक है। आ, इस तरीके की चीज़ें रिवील नहीं करनी चाहिए, बट क्योंकि हम सब लोग एक फैमिली हैं तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी और सक्सेस स्टोरीज भी शेयर करना चाहूँगी। लेकिन अगर आप बोलेंगे तो, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं फिर आप लोगों के लिए हाजिर हो जाऊंगी लेके एक वीडियो जिसके अंदर मैं आप लोगों को वो सीक्रेट टेक्निक बताऊंगी। And it's really really fabulous technique, वो हमेशा काम करती है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बोलूँगी कि it's yes from my side, sure आपकी शादी इन इंसान से हो सकती है, हो सकती है बोलूँगी मैं, क्योंकि क्योंकि आपको ना इसको मैनिफेस्ट करना पड़ेगा और आपको पता है मैनिफेस्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, ठीक है, with the help of law of attraction. Okay, मैं अब यहाँ पर ना आप लोगों के एंजल मैसेजेस देखूंगी। कम्युनिकेट क्लियरली, यस बिल्कुल सही बात है। आपका पर्सन आपसे क्लियरली तो बात नहीं कर रहा, इसीलिए तो प्रॉब्लम है, है ना। Okay, next, if you believe, see अभी मैंने कहा ना कि हो सकती है, लेकिन आपको उसके लिए क्या है, मैनिफेस्ट करना पड़ेगा। और मैनिफेस्ट भी कैसा वाला करना पड़ेगा, अच्छा वाला मैनिफेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा भी लग रहा है कि मे बी हो सकता है इस पर्सन का पहले हार्ट ब्रेक हुआ है, जिसकी वजह से भी ये बहुत ज़्यादा ना परेशान रहा है। तो मे बी हो सकता है कि ये इस बार वो धोखा नहीं खाना चाहता, इसलिए वो फूक फूक के कदम रख रहा है, लेकिन उसको नहीं पता है कि आप ही उसका ट्रू लव हो। That was an unrequited love. Okay, ये सिनेरियो भी बनता है यहाँ पे। तो अगर आप भरोसा करेंगे, आप अगर यूनिवर्स से, परम पिताजी से, एंजल से एकदम क्लियरली बात करेंगे तो yes, it's yes. Okay, but negative रहेंगे, कुछ नहीं करेंगे, हाथ पे हाथ रख के बैठे रहेंगे और सोचते रहेंगे कि मेरी तो ज़िंदगी ख़राब है, मेरे साथ तो ये होता है, मेरे साथ तो वो होता है, ऐसे चला जाएगा, जो कि इस कार्ड से वाइब्स आ रही हैं। तो मैं आप लोगों को बोलूँगी कि I am really very sorry dear, but ऐसा नहीं होगा फिर, ठीक है। तो आपको पॉजिटिव रहना है, जितना हो सके उतना पॉजिटिव रहना है। चलिए आपके पर्सन के मैसेजेस देख लेते हैं कि वो आपसे अगर कहना चाहते तो क्या कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि वो, चलो ले ही लेते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि वो ना कम्युनिकेट नहीं करते हैं ठीक से, अपनी भावनाओं को छुपाते हैं। प्लीज़ अलाउ मी, यस, ये आपकी एनर्जी है गाइस। आप एक तो पकड़ना बंद कर दीजिए उनको, ठीक है। Will you accept me, okay, ये भी आप ही की एनर्जी है। Next, नेक्स्ट है हमारे पास I love your voice, this is your person's energy, okay. And planning for our future, yes, this is your energy guys, with this magician and this nice woman, okay. वो प्लान, एक minute, I am sorry, yes, this is your person's energy. वो बोल रहे हैं कि I am really very sorry, मैंने जो भी किया है उसके लिए, प्लीज कम बैक, ओके। ये आपकी एनर्जी है। तो यहाँ पे आपके पर्सन की एनर्जी तो बहुत कम आई। Let's check with another cards, कुछ आता है तो। हम्म, ठीक है, हम दो लेंगे। आपके पर्सन रियली वेरी स्टबन है, बहुत स्टबन है, बोलना पसंद नहीं करते वो इतना। Twin flames, okay, now I got it. Maybe हो सकता है कि आप लोग एक ट्विन फ्लेम रिलेशन के अंदर हो। क्या होता है ट्विन फ्लेम आप लोगों को ज़रूर पता ही होगा, नहीं पता है तो let me know in comment section, I will tell you, okay. And next card is karmic, okay. यहाँ पे कार्मिक भी आ गया और ट्विन फ्लेम भी आ गया। That means कि मे बी हो सकता है कि आपका पर्सन जो है कार्मिक सिचुएशंस के अंदर फंसा हुआ है, इसीलिए देखिए यहाँ पर भी एनर्जी नहीं आई, ठीक है, यहाँ पर भी एनर्जी नहीं आई कि वो आ, क्या कहना चाहते हैं। That means he is really very stubborn kind person, वो कम्युनिकेट नहीं करते हैं क्लियरली। यहाँ पे पहले ही कार्ड आ चुका है कम्युनिकेट क्लियरली। तो मैं आप लोगों को यही सलाह दूंगी कि प्लीज़ गाइज पॉजिटिव रहिए और मैनिफेस्ट कीजिए, ठीक है। विद दिस मैजिशियन एनर्जी आपको मैनिफेस्ट ही करना पड़ेगा इस पर्सन को, अदरवाइज ये खुद तो नहीं आएंगे आपके पास, ठीक है। तो ये थी आप लोगों की reading, hope so you will like it. And अगर आप लोगों को पसंद आई है तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Hi my pile number 3, अगर आप लोगों ने ये ब्राउन कलर चूज किया, this chocolatey yummy brown colour, तो ये है आप लोगों की reading. Okay guys, hope this will resonate with you. अगर नहीं होती है तो आप कोई और pile choose krlijye, या फिर आप मेरे किसी नए, आ, पुराने वीडियो को भी देख सकते हैं, ठीक है, वो भी आप लोगों से रेजोनेट होगा क्योंकि वो टाइमलेस होता है। तो चलिए देखते हैं कि आपके current partner की आपसे शादी होगी या नहीं। ओके, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आप लोगों का ज़ोडिएक हो सकता है या तो एरीज, लियो, सेजिटेरियस, या फिर आप लोगों का हो सकता है ये सन मून राइजिंग है, ओके, तो और वीनस। तो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर हमारे पास है, अ, एरीज, लियो, सेजिटेरियस एंड, कैंसर, स्कॉर्पियो, पीसेस, ओके, जो है वाटर एनर्जी वो बहुत ज्यादा है। मे बी हो सकता है फायर एंड वाटर का कपल हो या फिर वाटर एंड वाटर का कपल हो। ओके, तो मैं आप लोगों को बता दूं गाइस, पहली चीज तो ये कि आपका पर्सन अभी क्या सोच रहा है। आपका पर्सन बहुत ज्यादा ना, अ, कॉन्फ्लिक्ट वाली एनर्जी के अंदर चल रहा है, उनके दिमाग में और दिल में लड़ाई हुई पड़ी है, लेकिन वो आपसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, ठीक है। तो क्या आपकी शादी उनसे होगी या नहीं? ऑफ कोर्स होगी, जरूर होगी, ठीक है। It's a big yes, जरूर होगी, पक्के से पक्का होगी, ठीक है। मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ बार बार जोर देकर, क्योंकि यहाँ पर सबसे प्यारे कार्ड्स आए हैं टू ऑफ कप्स, माना फाइव ऑफ वॉन्ड्स है, एक फाइटिंग एनर्जी है, मे बी हो सकता है इस रिलेशन को पाने के लिए उन्हें लोगों से फाइट करनी पड़े, ठीक है। लेकिन हाँ, मुझे ऐसा जरूर लग रहा है कि ऑफ कोर्स आप लोगों की शादी इनसे होगी। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि हो सकता है कि आपकी तरफ से ही डिले चल रहा है, मे बी आप जो है कंफर्म नहीं है। Give your relationship a chance, ठीक है, work on your partnership. Maybe ऐसा हो सकता है कि आप इस डिसीजन के लिए, इस रिश्ते के लिए कंफर्म नहीं है, इस वजह से आप लोगों के साथ में ये दिक्कत आ रही हो, क्योंकि यहाँ पर कार्ड आया है give your relationship a chance और फ्री योरसेल्फ। मे बी हो सकता है कि आपने ना अपने, आपने बहुत दिया पहले, ठीक है, लेकिन इस पर्सन की तरफ से आपको जो है अच्छा कोई कमिटमेंट नहीं मिला, अच्छा कोई नतीजा नहीं मिला, तो आपने ना इसको देना बंद कर दिया और आपने ना अपने आप को फ्री कर दिया। It's time to take back control of your life. तो आपने ना इसको देना बिल्कुल बंद कर दिया, जिसकी वजह से क्या हुआ है ना, यहाँ पर एक चेंज आया और चेंज आया टू ऑफ कप्स वाला चेंज, ठीक है। अच्छा, मुझे यहाँ पर लग रहा है कि मे बी किसी थर्ड पार्टी का इन्फ्लुएंस है यहाँ पर, और मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ फ्रेंड्स हैं आपके जो आप दोनों को ना अलग करने के पीछे लगे हुए रहते हैं। मे बी ये फ्रेंड्स, अ, कुछ, कुछ लोग होते हैं ना ऐसे कि इसकी गर्लफ्रेंड ना रहे, इसका बॉयफ्रेंड ना रहे, चलो मैं हम तुड़वा देते हैं रिश्ता, तो समथिंग लाइक that energy मुझे आ रही है। मे बी कुछ फ्रेंड्स वगैरह की इन्फ्लुएंसी हो सकती है, या फिर हो सकता है कि फैमिली मैटर्स हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे मुझे पैसे वगैरह का तो कोई मैटर नजर नहीं आ रहा है। तो हम लोग देख लेते हैं एंजल्स क्या कहते हैं आपकी इस रिलेशन के लिए। बिग हैप्पी चेंजेस, यहाँ पे देखिए बिग हैप्पी चेंजेस का कार्ड आया हुआ है और यहाँ पर भी बिग हैप्पी चेंजेस है। When cards resonate their self, I really love it. Look for a sign, yes, see, ठीक है, तो इट्स अ बिग येस। आपका पार्टनर आपसे बहुत प्यार करता है गाइस। मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, ऐसे पार्टनर बहुत मुश्किल से मिलते हैं, तो इन्हें जाने मत दीजिए। जो भी प्रॉब्लम थी उसको बैठकर सॉर्ट आउट कीजिए, आपके अपने रिलेशनशिप को एक चांस दीजिए। आप इनसे प्यार करते हैं तभी तो आप ये रीडिंग देख रहे हैं, है ना। तो आप ना जाइए अपने पार्टनर से बात कीजिए, उन्हें मनाइए और उनके साथ में शादी कीजिए। क्यों? क्योंकि this is your would be, okay. मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि यही वो इंसान है जिससे आपकी पक्का शादी होने वाली है। बस आपको ना साइंस देखने हैं, ठीक है। यूनिवर्स एंड एंजल्स आपसे क्या बात करना चाहते हैं, आपको साइंस देखने हैं और मुझे ऐसा लगता है कि आप ज़रूर देखेंगे। क्यों? क्योंकि आपके in for future big happy changes आने वाले हैं। तो it's a big yes guys. बस अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए। मैं हर किसी को ये बोलती हूँ कि पॉजिटिव रहो, पॉजिटिव रहो, क्योंकि पॉजिटिविटी एक ऐसा जरिया है जो हमें सब कुछ, सब कुछ दिला सकता है। और मैं आपको एक बात बता दूं, जो रीयूनियंस होते हैं हमारे, वो हमेशा पॉजिटिव वाइब्रेशंस में, हाई वाइब्रेशंस में होते हैं, कभी लो वाइब्रेशंस में नहीं होते हैं। तो हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को हाई वाइब्रेशन में रखिए। क्या पता ज़िंदगी कब करवट ले ले, है ना। तो इसी सोच के साथ आज का वीडियो मैं ख़त्म करती हूँ। होप सो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर लगा है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा आप लोगों के लिए और नए वीडियोस लाने का। Love you all, take care, bye bye.